कर्म करते रहो, फल की चिंता मत करो। तो ये जो वाक्य है इससे हमारा जो जेपीएससी है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित है। इसीलिए ना तो ये एग्ज़ाम डेट का कैलेंडर निकालता है और ना ही ये नोटिफिकेशन निकालता है। इसका यही मानना है कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और करंट अफेयर्स पढ़ने से काम नहीं चलेगा। आपको जो है धैर्य, डेडिकेशन, will power, ये सबको जो है स्ट्रॉन्ग करना है। और इसलिए जेपीएससी जो है ये कुछ भी पहले से बताता नहीं और पूरी तरह से जो है ये मतलब ओपेक है, ट्रांसपेरेंट बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये हम में जो है अच्छी क्वालिटीज डेवलप करना चाहता है। और कोई भी स्टेट पीसीएस या फिर जो यूपीएससी भी है वो जेपीएससी के टक्कर में नहीं है, क्योंकि कहीं आपने सुना है कि एक एग्जाम को कराने में पांच साल लगे हों? नहीं। ये जो है यूनिक अचीवमेंट हमारे जेपीएससी का है। कहीं आपने सुना है कि मिसप्रिंटिंग की वजह से जो किसी का मतलब सिलेक्शन हो गया हो फिर उसको बाद में ठीक किया गया हो? नहीं। ये जो है यूनिक अचीवमेंट हमारे जेपीएससी का है। और कभी आपने ऐसा सुना है कि एक ही जगह लिखा हो कि हाँ इसका नंबर नहीं ऐड होगा और एक जगह साइड में लिखा हो कि इसका नंबर ऐड होगा? एक ही नोटिफिकेशन में दो अलग अलग न्यूज हाँ भी और ना भी करने वाला एकमात्र जेपीएससी है तो मुमकिन है दोस्तों। जेपीएससी को मजाक नहीं समझना है, मतलब जबरदस्त। तो मेरा कहने का यही मतलब है कि ये मत पूछिए कि नोटिफिकेशन कब आएगा। सिलेबस जो है वो बहुत ज़्यादा वास्ट है और अच्छा ही है कि अभी आपको टाइम मिल रहा है। एग्जाम जो है मान के चलिए कि जनवरी या फरवरी या फिर मार्च में होगा, मतलब मान के चलिए कि फरवरी में होगा, ठीक है। उससे क्या होगा कि आप तैयारी में लगेंगे और अभी जो है पूरी तरह से मेंस का तैयारी कीजिए, प्रीलिम्स का पढ़ने का उतना ज़रूरत नहीं है। जब आठ नौ दिन पढ़ के मेंस का उब जाए तब ऑब्जेक्टिव पढ़िए, क्योंकि अभी तो अब मतलब नोटिफिकेशन का कोई भी खबर नहीं है। तो बेस्ट यही रहेगा दोस्तों कि बस मेंस का पढ़िए और हम ये उम्मीद करते हैं कि जेपीएससी अपने में जो है होता है ना इम्प्रूवमेंट कुछ और लाएगा, है ना। और जो सेवन टू नाइन Jpsc है मतलब ये पाँच वर्षीय योजना नहीं बनेगी। तो इसीलिए इसका इंतजार मत कीजिए कि नोटिफिकेशन आएगा तब हम फुल फॉर्म में आएंगे, ऐसा नहीं होगा, तब आप पीछे रह जाएंगे। क्योंकि बहुत से लोग जिनका कुछ नंबर से नहीं हो पाया वो सब अब तैयारी में लग गए हैं। पहले तो वो सदमे में थे लेकिन अब वो तैयारी में लग गए हैं दोस्तों। तो इसीलिए नोटिफिकेशन आने का इंतजार नहीं करना है और जम के मेहनत करनी है।
और वही वाली बात जिसको हमारा जेपीएससी फॉलो करता है कि फल की चिंता मत करो, कर्म करते चलो, फल तो मिलना ही मिलना है। और अगर आज अंधेरा है तो कल तो उजाला होना ही होना है। आपने सुना होगा ना, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। तो वैसी जेपीएससी का है कि नोटिफिकेशन आएगा जरूर एक दिन, एग्जाम होगा एक दिन। वही बात है, जेपीएससी है बाबू, मजाक नहीं। तो चलिए, ऑल द बेस्ट।